Kaise ho aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज बात करेंगे shiba Inu के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं shiba Inu को लेके, वो कवर करेंगे और साथ के साथ आज बात करेंगे फ्यूचर प्रेडिक्शंस के बारे में। Shiba Inu का प्राइस कितना बढ़ सकता है आने वाले दो साल के अंदर, मींस 2025 तक, क्योंकि 2025 एक ऐसा ईयर हो सकता है जहां बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई को सेट कर सकता है, मींस नया ऑल टाइम हाई लगा सकता है। और ये वो वाला ईयर भी हो सकता है जब बिटकॉइन के लेवल या तो एक लाख डॉलर या दो लाख डॉलर या वन मिलियन डॉलर, है ना, क्योंकि बहुत सारे प्रेडिक्शंस हो चुके हैं बिटकॉइन को लेके। लेकिन अगर लाखों डॉलर वाली बात बनती है बिटकॉइन से तो डेफिनेटली बहुत सारे कॉइन्स बहुत बढ़िया वाला पंप करने वाले हैं, बहुत हार्ड पंप करने वाले हैं अगर बिटकॉइन ने ये लेवल्स हिट किए, दो लाख डॉलर, तीन लाख डॉलर, है ना। तो अगले दो साल में जब बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई पे होगा तो Shiba Inu का क्या होगा, क्या फ्यूचर है और क्या अगले बुल रन में टारगेट हिट हो सकते हैं, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट के बारे में। अगर आप अभी सिचुएशन क्रिप्टो मार्केट की देखेंगे तो बिटकॉइन आज 27,800 डॉलर तक आ चुका है और काफ़ी अच्छा जो एक करेक्शन है वो देखने को मिल रहा है। पूरा पूरा अगर आप देखो तीस हज़ार तीन सौ चार सौ डॉलर से हम पूरा पूरा यहाँ पे पच्चीस सौ डॉलर से भी ज़्यादा जो है बिटकॉइन का प्राइस गिर चुका है, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि काफ़ी टाइम से करेक्शन मार्केट में देखा नहीं था। आप देखो जब से 19,000 डॉलर से बिटकॉइन ने एक ऊपर की उड़ान भरी है, उसके बाद इतना बड़ा करेक्शन नहीं आया। छोटे मोटे की बात अलग है, लेकिन इतना ऐसा करेक्शन नहीं देखने को मिला। और जब तक मार्केट ऐसा करेक्शन नहीं दिखाती ना तो गेम बदलता नहीं है, मतलब उसके आगे अगर और ऊपर जाना है तो ऐसा करेक्शन भी दिखेगा। और एक अच्छा मौका है डिप का, डिप का मौका मिस मत कीजिए, वापस से गाड़ी रिवर्स हो सकती है। और अब जो यू टर्न लेगा बिटकॉइन वो सीधा thirty two thirty three thousand dollar तक भी ले सकता है। और तैयार रहिएगा, अगले महीने की स्टार्टिंग में ही एफओएमसी के इंटरेस्ट रेट का डिसीजन आने वाला है, वो बहुत मैटर करता है। एफओएमसी के डिसीजन और सीपीआई डेटा, ये ये डेट्स आप बिल्कुल भी हल्के मत लीजिएगा, ठीक है। उससे पहले अप्रैल मंथ की क्लोजिंग हो जाएगी और यही देखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि बिटकॉइन अप्रैल मंथ की क्लोजिंग 32, 33 या उससे भी ऊपर दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, है ना। तो अब जितने भी दिन हैं अप्रैल के वो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेज होने वाले हैं क्रिप्टो मार्केट के लिए।
Shiba Inu की बात करें तो अब देखो बिटकॉइन इतना नीचे आया तो बहुत सारे कॉइन्स अच्छे खासे करेक्शन में है, 10 से 12 परसेंट बहुत सारे कॉइन्स टूटे हैं। Shiba Inu भी नीचे आया है और वही लेवल आ चुके हैं Shiba Inu के 1050 के, 0.4 टाइम 0। अच्छा नीचे का लेवल चल रहा है Shiba Inu का और अपने आप में बहुत नीचे आ चुका है क्योंकि बिटकॉइन के साथ साथ सभी कॉइन्स करेक्शन दिखाते हैं और Shiba Inu ने भी दिखाया है। लेकिन Shiba Inu को लेके कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं, 2022 में भी हुई हैं, 2023 में भी हो रही हैं और आगे जितना ईयर यहाँ पे अभी बचा है, जितने भी महीने हैं 2023 के, बहुत कुछ होने वाला है, है ना। तो आज हम पूरी डिटेल में बात करेंगे Shiba Inu के बारे में। पंप नहीं है, बिल्कुल नहीं है। Shiba Inu फेविकोल से चिपक गया है 10, 11, 12 के लेवल्स के ऊपर। नीचे जाता है पाँच जीरो पे तो आपको पता है पाँच जीरो पे हो गया है बहुत बार बिटकॉइन के साथ साथ, और आ जाता है कहाँ पे, यहीं पे 10 से 12 की सीरीज। ऊपर जाता है 15 18 के हाई लगा के आया, फिर से वापस नीचे आ गया। तो यही सिचुएशन, यही लेवल ना एक तरह से पकड़ लिए हैं Shiba Inu ने, और जब तक यहाँ से एक लेवल अप नहीं होगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। और ये लेवल अप कैसे होगा, ये लेवल अप एक ही बार में होगा। इस चीज़ को आप खुद ध्यान से समझिएगा। पहले हम बात कर लेते हैं कुछ अपडेट्स के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे Whales की। Whales का मोटा पैसा है Shiba Inu के अंदर, बहुत मोटा पैसा, समझते हो, millions of dollars Shiba Inu के अंदर डाल रखे हैं। जब तक Whales के millions of dollar Shiba Inu के अंदर है ना, तब तक घबराने की बात नहीं है, क्योंकि Shiba Inu आप यूं समझ लो Whales कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा प्लान कर रही हैं। ये Whales जो आप देख रहे हो एक्यूमुलेशन हो रहा है, और पिछले 24 घंटे में फिर से दो ट्रांजैक्शन हुए Whales को लेके, है ना, एक 117 Billion का और एक 130 Billion का, मतलब इतने Shiba Inu यहाँ पे फिर से खरीदे गए हैं। और ये टोटल जो है अगर हम देखें तो 311 Billion, 311 Billion tokens total. दो वे, एक वेल ने यहाँ पे ब्लू वेल ने दो ट्रांजैक्शन किए अलग अलग, और टोटल जो क्वांटिटी है वो 311 Billion की है, मतलब 311 Billion Shiba Inu फिर से खरीदे गए हैं 24 घंटे के अंदर Shiba Inu में। Shiba Inu की अगर हम जहां तक बात करते हैं, सबसे बड़े जो फैक्टर्स हैं Whales का इन्वेस्टमेंट जो कि बहुत बड़े लेवल पे है। किसी और कॉइन्स में आप देखोगे बड़े बड़े फंडामेंटल कॉइन्स में भी Whales इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट अब आज की डेट में, मैं ये नहीं कह रहा कर रही हैं, कर जरूर रही हैं, लेकिन इत, इतना जितना बड़ा Shiba Inu Shiba Inu के लिए खेल चल रहा है ना, उतना बड़ा नहीं है फंडामेंटल के लिए। पहला फैक्टर सबसे बड़ा Whales हैं। दूसरा फैक्टर है Shiba Inu का एडॉप्शन।
पेमेंट वाला एडॉप्शन बहुत बड़े लेवल पे हो रहा है, चाहे Binance पे के साथ मिले, चाहे बिट पे के साथ मिले, चाहे एफसीएफ, जितने भी पेमेंट गेटवेज हैं जहां से Cryptocurrency की पेमेंट एक्सेप्ट हो सकती हैं, सब ने क्या किया हुआ है, Shiba Inu का सपोर्ट ऑलरेडी ऐड किया हुआ है। ये एक सबसे बड़ा फैक्टर है। किसी क्रिप्टो को जब एडॉप्शन मिलता है ना, तो वो फ्यूचर में एक बड़ा अच्छा रोल प्ले करती है, उस पर, उसके प्राइस पे भी असर पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें आप हल्के मत लीजिएगा। बहुत सारे कॉइन्स आप देख रहे होंगे नए आ रहे हैं, वो इतना पंप हार्ड कर रहे हैं, लेकिन उनका अभी कुछ भी नहीं है, ना ही यूटिलिटीज़, ना ही डेवलपमेंट, ना ही एडॉप्शन। तो Shiba Inu की टक्कर में इन इन मामलों में Shiba Inu की टक्कर में कोई भी नहीं है, है ना। पंप भले ही नहीं है, पंप भी आएगा, ठीक है, लेकिन अगर हम फैक्टर्स पे बात करें ना भैया, फैक्टर्स मार्केट में बड़े होते हैं कि कॉइन में कितना दम है, प्रोजेक्ट में कितना दम है। पंप दिखाने के बाद अगर उस कॉइन में बा, बाद में अगर तीन साल पाँच साल पंप ना आए तो फिर वो कॉइन डेड हो जाता है, है ना। तो Shiba Inu के साथ थोड़ा अलग सीन है, Shiba Inu पंप नहीं कर रहा, फिर भी Shiba Inu को इतना ज़्यादा पुश मिल रहा है। शिबेरियम बीटा बहुत ज़्यादा पुश मिल रहा है। Shiba swap 2.0 आने की तैयारी यहाँ पे कर ली है। इस साल हमको Shiba swap, Shiba नेट और जो स्टेबल कॉइन है Shiba Inu का वो भी देखने को मिलेगा, ट्रीट टोकन, ये भी सब प्रोजेक्ट्स के लिस्ट में है Shiba Inu की। अब सतोशी कुसामा कब ये सब लॉन्च करते हैं ये टाइम बताएगा, ठीक है। एक चीज़ और ऐड करना चाहेंगे, अब फ्यूचर प्रेडिक्शन हम जहाँ तक बात करते हैं तो फ्यूचर प्रेडिक्शन के लिए मुझे लगता है कि अगर एक चीज़ का तड़का और लग जाए Shiba Inu में तो डेफिनेटली बहुत अच्छे लेवल जल्दी आप हिट करते हिट होते हुए देख पाओगे। मतलब तब भी आपको वेट तो करना ही पड़ेगा, लेकिन Shiba Inu की जो सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा है। हम बिल्कुल फैक्टर्स पे बात करेंगे, जो चीज़ है कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं बहुत अच्छी, लेकिन कुछ नेगेटिव ये हैं कि Shiba Inu की सप्लाई तो ज़्यादा है लेकिन उसको कम करने के लिए कोई बड़ा फैक्टर, कुछ बड़ा यहाँ पे काम नहीं किया जा रहा। Shiba Inu के लिए बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म डेवलप किए कि उनके ज़रिए बर्निंग होगी, बहुत सारी चीज़ें देखी हैं हमने, है ना। और Shiba Inu का बर्न पोर्टल आया, लेकिन अगर हम इन सारी चीज़ों को भी ऐड कर दें तब भी एक ट्रिलियन टोकन भी नहीं निकाल पाए पिछले एक साल में। तो ये एक सबसे बड़ा मुझे लगता है कि ड्रॉबैक है कि Shiba Inu इतना डेवलप हो रहा है, इतना इकोसिस्टम ग्रो हो रहा है, तो इतना कुछ हो रहा है और Shiba Inu की सप्लाई को कम करने के लिए कुछ भी नहीं किया जा रहा है। और इसीलिए हमने जो है एक एक मुहिम स्टार्ट किया है और ये मुहिम है कि Monthly Or Quaterly Shiba Inu बर्न किए जाएं, कि हर महीने आप इतने फिक्स टोकन बर्न कर दीजिए, फिक्स से थोड़ा ऊपर नीचे चलेगा, या हर तीन महीने में कर दीजिए, लेकिन वो नंबर अच्छा खासा क्वांटिटी हो कि भैया कि हाँ लगे कि अगर एक साल में इतने टोकन निकल जाएंगे, दो साल में इतने निकल जाएंगे, कुछ इस तरह की बर्निंग हो। लेकिन अभी जो बर्निंग हो रही है वो बिल्कुल भी शिबा इनु के लिए बिल्कुल भी काम की नहीं है। तो अगर ये फैक्टर, ये तड़का और लग जाए ना बर्निंग करने का, सप्लाई निकलने का, तो फिर शिबा इनु के लिए बहुत बढ़िया रास्ता खुल सकता है बड़े टारगेट के लिए। अब बात कर लेते हैं, ये तो जब होगा तब होगा, ठीक है, लेकिन शिबा इनु के क्या टारगेट हिट हो सकते हैं अगर ये होता है तो, अगर ये नहीं भी होता तो भी क्या हो सकता है शिबा इनु का। अगर हम फ्यूचर की बात कर लें तो भैया बुल रन में शिबा इनु आपको काफ़ी अच्छे बड़े टारगेट हिट करता हुआ दिख सकता है। जब बिटकॉइन अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर होगा, है ना, दो साल की बात कर रहा हूँ मैं, 2023 अब से लेके अभी भी शिबा इनु एक तरह से बहुत अच्छा डिस्काउंट दे रहा है, रेंग रहा है, इसको मौका मिस मत कीजिएगा, होल्ड करना है बस आपको, बुल रन तक होल्ड करना है और कुछ भी नहीं करना। शिबा इनु ज़ीरो की जहाँ तक हम बात करते हैं इंडियन रुपीज़ में, कभी दो ज़ीरो आती हैं, कभी तीन ज़ीरो आती हैं, ये सारी ज़ीरो किल हो सकती हैं शिबा इनु की एक ही बार में अगले बुल रन में, क्योंकि अगर शिबा इनु का बुल रन अच्छा खासा वाला आ गया तो रुपीज़ की वैल्यू डेफिनेटली एक रुपए की जो वैल्यू है वो शिबा इनु की हिट हो सकती है। अगर मान लो कुछ कुछ परसेंट चांसेस अगर वन रुपी की वैल्यू नहीं भी हिट होती तो वन रुपी के करीब ज़रूर पहुंच जाएगा 2025 तक, अगर शिबा इनु का बुल रन अच्छे वाला आता है, क्योंकि Whales ने बहुत अच्छा पैसा डाला हुआ है शिबा इनु के अंदर, तो उनका एक बहुत बड़ा गेम प्लान है। इसके साथ साथ और भी यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं ना पर्दे के पीछे चलती हैं, तो Whales के बड़े बड़े गेम आपको देखने को मिलेंगे जब Whales एक्यूमुलेट कर रही हैं। ये एक्यूमुलेशन ही चल रहा है Whales का। Whales जब एक्यूमुलेट कर रही हैं, पैसा डाल रही हैं, तो वो हवा में नहीं डाल रही है। इतना अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है शिबा इनु के ऊपर, तो Whales पागल नहीं है। Whales ने पैसा बनाया मार्केट में, वो बनाती हैं और आगे भी बनाती रहेंगी, ठीक है। तो बस थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना पड़ेगा और 2025 तक हम वन रुपी का टारगेट शिबा इनु का लेके चल रहे हैं। वन रुपी हिट हो सकता है। बहुत बड़ी बात कर रहा हूँ मैं कि भैया दो ज़ीरो हैं, तीन ज़ीरो हैं, जो भी कभी दो होती हैं कभी तीन होती हैं। इंडियन रुपीज़ की बात करूँ, इंडियन प्राइस की, है ना, वन रुपी की अब जो वैल्यू है शिबा इनु की, डिजर्व करता है शिबा इनु की हिट करे, है ना, क्योंकि 2025 तक अगर मैं बात करूं पाँच साल हो जाएंगे मार्केट के अंदर शिबा इनु को, इस चीज़ का भी ध्यान रखना। अगस्त 2020 में आया था, तो 2025 में पाँच साल कंप्लीट हो जाएंगे, तो पाँच साल में वन रुपी जाना, और शिबा इनु ने इतना कुछ किया है ऑलरेडी, ठीक है, तो नॉट अ बिग डील, है ना। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे जो अपडेट रहेंगी शिबा इनु पे हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे, ठीक है। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।